आज के टाइम में paisa hi sab kuch hai मेरे दोस्त। मेहनत करो, पैसा सेविंग करो, पैसा रखो, पैसा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। याद रखना, पिछले साल अगर कोरोना स्टार्ट हुआ था, कितना लोग रोड पे आ गए। क्या उनको मोहब्बत नहीं थी? क्या उनको प्यार नहीं था? क्या उनका दर्द कोई समझ नहीं पाया? क्यों रोड पे आ रहे थे? क्योंकि सब तरफ बंद हो चुका था। घर जाके दाल चावल ही खा के जी लेना बेहतर है, शहर बाजार में कुछ नहीं होने वाला, पानी तक खरीदना पड़ता है। तो सोचिए, तो पैसे के बिना कैसा हो सकता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पैसा। जो ये बात कहता है ना, पैसा से सब कुछ नहीं मेरे भाई, दिल चाहिए, प्यार चाहिए, वो कान खोल के सुन ले। वक्त आने पर पैसा ही आपको दुश्मन और दोस्त बना देता है। ये मत बोलिए सब कुछ पैसे से नहीं होता, सब कुछ पैसे से होता है। ये बन चुका है। ये 1940 नहीं है, 1930 नहीं है, 1920 नहीं है, 1910 नहीं है, 1916 50 नहीं है, ये 2000 है। समझ लीजिए, बिना पैसे का यहां कुछ नहीं होता। सब भाग रहे हैं पैसे के पीछे, पैसा ही चाहिए। कौन सा हालत हो, पैसे के चक्कर में ना जाने लोग क्या क्या करना पड़ता है। फिर आके सामने बताते हैं paisa sab kuch nahi hota. ये कहने वाला बहुत बड़ा चखलूस होता है। ये फिल्मों का डायलॉग नहीं है, मैं रियलिटी में बताता हूं। अभी मेरे पास समझ लीजिए, आप एक मॉल पे गए, शॉपिंग किए, चार हजार नौ सौ नाइन्टी नाइन रुपीस हुआ, एक रुपया कम रहा। अब वो डिसीजन लेगा कैशियर, सर एक रुपया कम है दीजिए। अगर नहीं दिया, नहीं है बोला, तो फिर कैशियर डिसीजन लेने पर ही उसका कैश काउंटर खुलेगा, तब तक नहीं खुलेगा फुल पेमेंट ना हो जाए। अगर वो अपने जेब से एक रुपया डालना चाहता है तो खोल के डाल सकता है। पैसा क्यों नहीं हुआ? लोग तो फेरा ही देते हैं, एक रुपया दो रुपये को मांगते रहते हैं, क्योंकि वो पैसा है, एक कमाने का ही एक रुपया अगर आपको दे देंगे तो वो क्या करेंगे? पैसे के लिए इंसान इंसान को मारता है, पैसे के लिए कितने झगड़े दुश्मन पैदा होते हैं, पैसे के लिए दौलत जायदाद चले जाता है, पैसे के लिए मियाँ बीबी में झगड़े होते हैं, पैसे के लिए बाप बेटे में झगड़े होते हैं, पैसे के लिए भाई भाई में लफड़ा होता है, पैसे के लिए दुनियादारी भी लफड़े में चलता है, पैसे के लिए सब कुछ होता है। लेकिन समझ नहीं पाओगे, तब समझोगे जब आपके पास पैसा नहीं होगा, तब समझोगे। ये जो महामारी बीमारी जो अभी चल रहा है ना, बिना पैसे का कुछ नहीं होता। लोग के पास पैसा नहीं है, डर के भी कोरोना साबित करके मौत का अंजाम दे देते हैं, क्योंकि पैसा नहीं है।
एक एम्बुलेंस ड्राइवर को अगर बोलते हैं तो चल भाई मेरे को 10 किलोमीटर 5 किलोमीटर ले जा, पेशेंट है। आप सोचिए ऐसे महामारी बीमारी में खुदा ना खास्ता अगर आपको कोरोना आया, अगर आप पॉजिटिव हैं, सांस लेने में तकलीफ, ये सीरियस हो रहे हैं, तो अगर कोई एम्बुलेंस को फोन करके पूछते हैं तो एम्बुलेंस का रेट जो बताता है एक 4-5 किलोमीटर के दूरी का, आपका होश उड़ जाएगा। सोचिए एक आम आदमी जिसका अभी काम नहीं है, जिसके पास पैसा नहीं है, परिवार को संभालना, घर से बाहर भागते रहना, जो दिन भागना कम कर दिया पैसा भी आना कम हो जाएगा। वो इंसान क्या करेगा, किससे मदद मांगेगा और किसको हाथ पताएगा और किसको पूछेगा? वो भी एक इंसान है, उसको करुणा नहीं है तो वो कैसा समझेगा करुणा के बारे में? जब उसको करुणा होगा, अगर वही ड्राइवर अगर वो फोन करके बुलाया होगा, जो एम्बुलेंस का ड्राइवर जितना डिमांड करता है, अगर उसका कुछ प्रॉब्लम हुआ, दूसरे ड्राइवर को बोला मुझे पचास हजार बोलेगा, तब जाके इसको समझ में आएगा, यार मैं इससे पंद्रह हजार लेने का कोशिश कर रहा था तो मुझे पचास हजार का बोल रहा है। तब तक इंसान को समझ में नहीं आता है, तब तक इंसान ठोकर नहीं खाता है। न दर्द है, ना हमदर्द है, ना मोहब्बत है, ना प्यार है। ये सब कहने वाले बकवास हैं। या आपके मुंह के सामने जरूर बोलेंगे, लेकिन पीछे में वो हराम का छुरी रखे हैं, इतना तेज है समझ भी नहीं पाओगे। ऐसे लोगों से दूर रहा करें और याद रखें, पैसा को पैसा पहचाने। पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है, हर वक्त में पैसा ही चाहिए, हर खता और अदा में भी पैसा चाहिए, मोहब्बत में भी पैसा चाहिए, नफरत में भी पैसा चाहिए, उड़ने में भी पैसा चाहिए, घर में बैठने में भी पैसा चाहिए, लेटने में भी पैसा चाहिए, चाहे चौखट में बैठकर किसी का इंतजार भी करो तभी भी पैसा चाहिए, चाहे किसी का मैसेज का हो या व्हाट्सएप का मैसेज का, तभी भी पैसा चाहिए, चाहे बिस्तर में लेटकर मौत या जिंदगी का, फिर भी पैसा चाहिए, क्योंकि पैसे के बिना कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। ये याद रखो, दिमाग में भरो ये बात को। क्या होता पैसे के बिना? आप घर से बाहर ही नहीं जा पाओगे बिना पैसे का। घर छोड़ के विदेश आए हैं तो घर को भी लौट नहीं पाओगे बिना पैसे का। फिर पैसा क्या नहीं होता, सब कुछ है पैसा। प्यार एक तरफ, पैसा एक तरफ, तोल दिया जाए अट्रैक्शन के हिसाब से पैसा ही बड़ा है। जब पैसा दौलत रहेगा, इज्जत, प्यार, मान सम्मान सब मिलेगा। जब पैसा नहीं, नहीं रहेगा तो कहां पे मिलेगा? वहीं वहीं रखेंगे आपको जहां रहते हो आप। बस मेरे दोस्त, आप समझ ही जाओगे पैसे की अहमियत कितनी बड़ी है। पैसा हमेशा कंट्रोल में रखिए, आप पैसे के कंट्रोल में नहीं रहना, पैसा आपके कंट्रोल में रहना चाहिए। कितना कमाते हो वो हिसाब से एक्सेल सीट बना के बजट के हिसाब से चलो।
आगे को चल के कोई किसी का साथ नहीं देने वाला है। ये जो महामारी बीमारी जो चल रही है, लोगों की जिंदगी बर्बाद कर चुकी है। न जाने ये साल के अंदर कितने लोग हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कहकर ये दुनिया को छोड़ के चले गए। क्या आपको लगता नहीं है हमें भी जाएंगे? कल मैं भी मर सकता हूं, आप भी मर सकते हो। बस सोचना और समझना आपके हाथ में है। खोलो अपने दिमाग की ढक्कन, कुंडी मत खड़काओ राजा, सीधा अंदर आओ राजा। ये सीन फिल्मों के अंदर है, रियलिटी के अंदर में कभी नहीं होता। जो हम सोचते हैं होता नहीं, जो नहीं सोचते हैं हो जाता है। जिसको हम विजुलाइज अनुमान लगाते हैं पाते नहीं हैं। जब अनुमान खत्म हो जाता है, कुछ ना कुछ वहां पे घोटाला बनते रहता है। ये एक जिंदगी का सिस्टम है, इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। और जिंदगी में ना एक बात याद रखना, बिना पैसे का कुछ नहीं होता। पैसा नहीं रहता ना जब माइंड डिप्रेशन में आ जाता है और डर लगता है जाने को भी कहीं, क्या करोगे? मोस्ट इंपॉर्टेंट, पैसा कमाओ और पैसे को सजा के रखो, बचत करो। बस इतना ही कहना था आप लोगों से। समझना नहीं समझना आपकी मर्जी है। अगर video अच्छा लगा, बात मेरी समझ में आई तो जरूर फीडबैक दीजिएगा। अगर मेरे चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जब भी ऐसे video मैं अपलोड करूंगा सबसे पहले देखने के लिए। मिलेंगे फिर से इसी तरह एक नए video के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Direct Dil Se India में।